हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों इस वीडियो में जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान के super 50 most important question answer लेकर आया हूं। 50 सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पिछले वर्षों की परीक्षाओं में जैसे SSC, banking, railway, PSC, police और जितने भी स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं उन सभी में क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं, यानी कई बार रिपीट हुए हैं। और आगामी जो भी गवर्नमेंट एग्जाम होने वाले हैं अभी 2018-19 में, उन सभी के लिए भी ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण, इनकी आने की संभावना बहुत है, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन घुमा फिरा के रिपीट होते हैं, पूछ लेते हैं। ठीक है, कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन होते हैं दोस्तों जो एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं। वही आज इस वीडियो में आपको एक एक क्वेश्चन याद करवाऊंगा और हटा दूंगा, तो आप इस पूरा वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखें, इग्नोर ना करते हुए। सभी एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल और बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, इसके अलावा यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe कर लें, जो वीडियो के नीचे रेड कलर में Subscribe बटन है, साथ में जो बगल में घंटी उसको जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर करंट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को इग्नोर न करते हुए अंदर तक देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो पहला क्वेश्चन है लाफिंग गैस का रासायनिक नाम है, इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड। इसे खोज करता थे प्रीस्टले। ठीक है, लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड। ये question SSC, railway, PSC exam, police exam में बहुत बार पूछा गया है, तो आपको जरूर याद रखना है, आगे भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? तो गोबर गैस में मुख्यतः होती है मीथेन गैस। कौन सी गैस? मीथेन गैस होती है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, कुकिंग गैस में कौन सी गैस होती है? प्रोपेन तथा ब्यूटेन। ठीक है, कुकिंग गैस में कौन सी गैस होती है? प्रोपेन तथा ब्यूटेन। अगला क्वेश्चन है, चमकने वाला और माचिसों में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ क्या है? फास्फोरस का प्रयोग करते हैं चमकने वाला, और माचिसों में जो प्रयुक्त होता है पदार्थ होता है दोस्तों वो होता है फास्फोरस। ठीक है, फास्फोरस। क्वेश्चन नंबर फाइव है, फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों फलों को पकाने के लिए एसेटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जितने भी फल हैं पकाने के लिए उनमें किस गैस का प्रयोग होता है? तो इनमें होता है एसेटिलीन गैस का। ठीक है, एसेटिलीन गैस का प्रयोग होता है फलों को पकाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, जीवाश्मों की आयु निर्धारित करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? दोस्तों जीवाश्मों की आयु निर्धारित करने के लिए कार्बन डेटिंग विधि जो है तो अपनाई जाती है। ठीक है, जीवाश्मों को निर्धारित करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? कार्बन डेटिंग विधि। ये क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वैसे इस वीडियो में सारे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है जो बार बार पूछे गए हैं। अब आप लोग काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, लेकिन ईजी है लेकिन ये कई बार पूछे जाते हैं। हम लोग कई बार क्या करते हैं एग्जाम हॉल में आप लोग की सिंपल क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन में गलती करके आ जाते हैं और वहीं से जो है एक दो क्वेश्चन से हमारा जो है मेरिट गड़बड़ हो जाती है, इसलिए आपको ध्यान देना है। लालटेन में मिट्टी का तेल बत्ती में किस कारण चढ़ जाता है? कोशिकत्व के कारण, ठीक है। लालटेन में मिट्टी के तेल बत्ती में किस कारण, क्या रीजन है? कोशिकत्व के कारण जो है चढ़ जाता है, उसका रीजन है कोशिकत्व। गोताखोर किस गैसों के मिश्रण में सांस लेते हैं? ऑक्सीजन तथा हीलियम। गोताखोर किस गैसों के मिश्रण से सांस लेते हैं? ऑक्सीजन तथा हीलियम। देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है आप Ssc का एग्जाम उठा के देखेंगे, जितने भी एग्जाम होते हैं सीजीएल, एमटीएस, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, इसलिए आपको याद रखना है। भोपाल गैस दुर्घटना में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट गैस, ठीक है। भोपाल गैस दुर्घटना में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? Methyl isocyanate. अगला क्वेश्चन है, जल का शुद्धतम रूप कौन सा है? वर्षा का जल होता है दोस्तों, जल का शुद्धतम रूप होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, वर्षा की बूंदें किस कारण गोल होती हैं? ये होती है पृष्ठ तनाव के कारण, ठीक है। वर्षा की बूंदें किस कारण गोल हो जाती हैं? पृष्ठ तनाव के कारण। अगला क्वेश्चन है, बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग किया जाता है? तो बायोडीजल बनाने में रतन जोत, जिसको जेट्रोफा भी कहते हैं, वनस्पति का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? ये की थी न्यूटन ने, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण की खोज किया था न्यूटन ने। अगला है, सिरका व अचार में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल होता है। सिरका व अचार में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल होता है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर का, नींबू एवं नारंगी में कौन सा अम्ल होता है? साइट्रिक, साइट्रिक अम्ल। नींबू एवं नारंगी में कौन सा अम्ल होता है? साइट्रिक अम्ल। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मतदाताओं के हाथ में लगाए जाने वाली स्याही में पाया जाता है सिल्वर नाइट्रेट, ठीक है। जो आप वोट डालते हैं उस समय जो स्याही लगाई जाती है उसमें क्या पाया जाता है? सिल्वर नाइट्रेट होता है, ठीक है, सिल्वर नाइट्रेट। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है पश्चिम से पूर्व की ओर, न कि पूर्व से पश्चिम की ओर, ठीक है। पश्चिम अपने अक्ष पर घूम, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है पश्चिम से पूर्व की ओर। अगला क्वेश्चन है, प्याज व लहसुन में गंध किसके कारण आती है? पोटेशियम के कारण, ठीक है दोस्तों। प्याज व लहसुन में जो गंध आती है एक विशेष प्रकार की, वो पोटेशियम के कारण आती है। तो ये आपके लिए जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किरणों की खोज किसने की? रोंटजन ने की थी। किरणों की खोज, एक्स किरणों की खोज किसने की थी? रोंटजन ने। समुद्र की गहराई नापते हैं अल्टीमीटर से। समुद्र की गहराई किससे नापते हैं? अल्टीमीटर से समुद्र की गहराई नापी जाती है। डीएनए का संरचना का मॉडल किसने दिया था? वॉटसन व क्रिक ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, प्रयोगशाला में बनने वाला तत्व है यूरिया। प्रयोगशाला में बनने वाला पहला तत्व कौन सा था? यूरिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसने की? पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। किसने? पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अगला क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की? एडवर्ड जेनर ने, ठीक है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी।
फिर अगला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण, सबसे बड़ी हड्डी फीमर, जांघ की हड्डी होती है सबसे बड़ी हड्डी। सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज कान में पाई जाती है, सबसे छोटी हड्डी। तो ये दोनों क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखिएगा, बार बार पूछा जाता है। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व। अगला क्वेश्चन है, रतौंधी रोग किस विटामिन के कारण होता है? विटामिन ए के कारण, ठीक है, रतौंधी रोग विटामिन ए के कारण होता है। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी, ठीक है, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? Beri beri. अगला है, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुई पास्चर ने, ठीक है, रेबीज की टीके की खोज किसने की थी? लुई पास्चर ने। अगला क्वेश्चन है, एक्स किरणें हैं, तो ये है विद्युत चुंबकीय किरणें, ठीक है, एक्स किरणें विद्युत चुंबकीय किरणें। अगला क्वेश्चन है, इंद्रधनुष बनने का कारण क्या है? अपवर्तन, ठीक है, इंद्रधनुष बनने का कारण है अपवर्तन। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, यदि हम चंद्रमा पर आकाश से देखें तो कैसा दिखाई देगा? तो ये काला दिखाई देगा, ठीक है, काला। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, कच्चे फलों को पकाने में काम आता है एसिटिलीन, ठीक है, मैं बता चुका हूँ कच्चे फलों को पकाने में एसिटिलीन काम आता है, एसिटिलीन गैस। कृत्रिम वर्षा होती है सिल्वर आयोडाइड के कारण, ठीक है, कृत्रिम वर्षा होती है सिल्वर आयोडाइड के कारण। कौन सी धातु द्रव रूप में पाई जाती है? पारा। कौन सी धातु द्रव रूप में पाई जाती है? पारा। वायुमंडलीय दाब नापते हैं बैरोमीटर से, ठीक है, वायुमंडलीय दाब नापते हैं बैरोमीटर से, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, नाभिकीय रिएक्टर में मंदक होता है भारी जल, ठीक है, नाभिकीय रिएक्टर में मंदक होता है भारी जल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आतिशबाजी में लाल रंग होता है स्ट्रॉन्शियम के कारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आतिशबाजी में हरा रंग होता है बेरियम के कारण, उसका रीजन क्या? आतिशबाजी में जो हरा रंग होता है बेरियम के कारण होता है। जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? विटामिन बी तथा सी दोस्तों जल में घुलनशील विटामिन होता है, ठीक है, जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? विटामिन बी बी तथा सी। वसा में घुलनशील विटामिन ए डी ई के, वसा में घुलनशील विटामिन ए डी ई के। पत्तियां हरी क्यों होती हैं? तो पत्तियां हरी होती है क्लोरोफिल के कारण। पत्तियां हरी क्यों होती हैं? क्लोरोफिल के कारण। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोल में होता है हाइड्रोजन एवं कार्बन, ठीक है, पेट्रोल में होता हाइड्रोजन एवं कार्बन। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक रंग होते हैं लाल, नीला तथा हरा प्राथमिक रंग होते हैं, ठीक है, लाल, नीला तथा हरा ये होते हैं प्राथमिक रंग, ठीक है, प्राथमिक रंग कौन कौन से? लाल, नीला तथा हरा। तो ये थे दोस्तों most important question general science के, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, आप इनको ज़रूर रट लीजिएगा, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। आज इस टारगेट, इस वीडियो में टारगेट रखते हैं दोस्तों पंद्रह हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट वीडियो लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने मित्रों के साथ, जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं, स्टडी ग्रुप हैं, फेसबुक ग्रुप हैं, सभी में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। और दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को, टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। और यदि आपके पास टेलीग्राम चैनल नहीं है तो आप प्ले स्टोर में टेलीग्राम सर्च करिए, वहाँ से इंस्टॉल करिए अपने फ़ोन में, स्मार्टफोन में, और उसके बाद आप हमारे चैनल पर आइए, वहाँ पे लिंक जो दी गई उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे मैं डेली पीडीएफ फाइल्स शेयर करता हूँ आपके लिए हर एग्जाम से रिलेटेड, ठीक है, तो ज़रूर ज्वाइन कर लें। इसके अलावा हम आप हमें Instagram पे फॉलो कर लें, Online Study Point के नाम से आईडी Instagram पे, Instagram पे सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा फेसबुक पर भी Online Study Point के नाम से हमारा फेसबुक पेज है, वहाँ पर भी अपडेट्स शेयर करता हूँ, तो उसको भी आप ज़रूर फॉलो कर लें वहाँ पे। इसके अलावा आप हमारे डेली करंट अफेयर्स की वीडियो जो मॉर्निंग में अपलोड करता हूँ ज़रूर देखा करें। मॉर्निंग में समय निकाला करंट अफेयर्स के साथ साथ आपका जीके का भी पोर्शन डिटेल के साथ चर्चा करता हूँ। यहाँ पे जो है कभी वीडियो आएगी उसको आप ज़रूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही यहाँ पे दोस्तों कल मैं एक वीडियो बना था स्पोर्ट्स रिलेटेड टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस के, जस्ट यहाँ पे जो प्ले होगी स्क्रीन में उसको आप ज़रूर देख लें। पचास सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन उस वीडियो में बताया हूँ आपको। उसके अलावा हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर भी ज़रूर देख लें। ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें दोस्तों, ठीक है। उसके अलावा यदि चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहे। Thanks a lot for watching. आपको आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।